केकेआर और पंजाब किंग्स के बीच खेले गए ipl 2022 के आठवें मुकाबले में लगभग हार चुके मैच में दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज Andre Russell तूफानी बल्लेबाजी के दम पर केकेआर ने पंजाब किंग्स की टीम को छह विकेट से हरा दिया है। अब तक खेले कुल तीन मैचों में दो जीत के साथ केकेआर की टीम पॉइंट्स टेबल में टॉप पर पहुँच चुकी है। आपको बता दें कि पंजाब किंग्स के खिलाफ Andre Russell की तूफानी पारी के बाद आईपीएल की लगभग सभी टीमों के गेंदबाज थर-थर कांप रहे हैं। केकेआर की टीम के कप्तान श्रेयस अय्यर भी मान रहे हैं कि अब ipl 2022 में Andre Russell के तूफान को रोक पाना किसी भी टीम के लिए आसान नहीं होगा। दोस्तों, आपको क्या लग रहा है, इस बार Andre Russell अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर केकेआर की टीम को बना पाएँगे चैंपियन? कमेंट्स करके अपनी राय हमें जरूर बताएँ। आपको बता दें कि पंजाब किंग्स के खिलाफ खेले गए लो स्कोरिंग मैच में एक समय केकेआर की जीत मुश्किल लग रही थी। मात्र एक सौ सैंतीस रनों के छोटे लक्ष्य का पीछा करते हुए कुल इक्यावन रन के स्कोर तक केकेआर के चार दिग्गज बल्लेबाज आउट हो चुके थे। एक के बाद एक अजिंक्य रहाणे, वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा और श्रेयस अय्यर जैसे चार दिग्गज बल्लेबाजों के सस्ते में आउट करने के बाद पंजाब किंग्स के गेंदबाज भी अपनी टीम की जीत लगभग तय मान चुके थे। लेकिन इसके बाद केकेआर की तरफ से बल्लेबाजी करने आए Andre Russell अकेले ही पंजाब किंग्स के गेंदबाजों पर टूट पड़े। एक के बाद एक Andre Russell के छक्के देखकर पंजाब किंग्स के गेंदबाज मैदान पर ही रो पड़े। दरअसल शुरुआती चार विकेट गिरने के बाद पंजाब किंग्स के गेंदबाज केकेआर को हल्के में ले रहे थे, लेकिन Andre Russell ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि उन्हें हल्के में लेने का परिणाम किसी भी टीम को भुगतना पड़ सकता है। आठ शानदार छक्कों की मदद से नाबाद सत्तर रनों की पारी के साथ Andre Russell बाकी टीमों को भी चेतावनी दे चुके हैं कि आने वाले मैचों में उनके सामने संभल कर गेंदबाजी करना होगा।